जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है, आपका बहुत आभार है। आप जो प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को प्रदान कर रहे हैं, आपका दिल से बहुत धन्यवाद दोस्तों। बाबा भोलेनाथ आपको हमेशा खुश रखें, हमेशा आनंद रखें, बस हमारी यही दुआ है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि ये जो चार लोग हमारे आसपास हैं, ये चार लोग हमें बर्बाद कर सकते हैं, ये लोग हमें जीवन में कई सारी तकलीफ़ों में डाल सकते हैं और ये लोग हमारे दोस्त, मित्र, परिजन कोई भी हो सकता है, पर ये चार लोगों को पहले आइडेंटिफाई हम कैसे करें कि ये लोग कौन हैं, किनकी मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूँ, वो सभी चीज़ें मैं इस वीडियो में बात हम करेंगे। दोस्तों, क्योंकि जीवन जो है, हम बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, बहुत सरल व्यक्ति हैं, बहुत सहज व्यक्ति हैं, लोगों की मदद करते हैं और मेरी सिर्फ यही उद्देश्य है इस वीडियो को बनाने की, जो अच्छे और सरल व्यक्ति हैं उन्हें सही, वो जब भी किसी की मदद करें तो कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करें, कुछ चीज़ों को वो ध्यान में रखें, तब थोड़े दो कदम आगे बढ़ाएं। तो ये जो चार लोग हैं, ये कौन सी बातें हैं जिस वीडियो में हम पूरा करेंगे, डिटेल में करेंगे और डिटेल में करने के साथ साथ ही आप इससे जान पाएंगे कि कोई तकलीफ़ आपके आगामी जीवन में इस वजह से ना हो। इस वीडियो को हम आगे बढ़ाएं उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा निवेदन करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल से जुड़े, ताकि आपको हमेशा इसी तरह की अच्छी जानकारी मिलती रहे। दूसरी बात है, कमेंट्स बॉक्स में आप बाबा भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखें, जो आपकी इच्छा वो आप नाम लिख सकते हैं। अगर आप अपनी कुंडली का एनालिसिस हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल ही रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। अब हम आते हैं मुद्दे के ऊपर कि दरअसल हम इस वीडियो में बात जो चार लोग हैं वो कौन है। सबसे पहले वो लोग जो लोगों की नीयत साफ नहीं होती है, जैसे कि वो लोग आपको समझ आ जाते हैं कि जो दोस्त आपके बहुत करीबी होते हैं, जिनके बारे में आपको सब कुछ पता है कि जिनकी नीयत साफ नहीं होती, वो किसी भी महिला के बारे में, किसी भी पुरुष के बारे में, चाहे महिला पुरुष कोई भी हो, वो कुछ भी तरह का अनर्गल उनका माइंड सेटअप होता है, अनर्गल बातें करते हैं, आप समझ जाते हैं। जैसे कि कई बार हमारे साथ हम जब रहते हैं उनके साथ तो हम बहुत सी चीज़ें ऑब्जर्व कर लेते हैं। तो वो लोग वो आपको बर्बाद कर सकते हैं जो लोग महिलाओं का इज्जत नहीं करते और जो महिलाओं के प्रति सच्ची श्रद्धा और ईमानदारी नहीं बरतते हैं, क्योंकि वो आज दूसरे के लिए कर रहे हैं, वो हम अगर दोस्ती करेंगे तो हमारे साथ भी हमारे फैमिली में या हमारे जीवन में कोई तकलीफ़ें हमें डाल सकते हैं। दूसरे वो लोग जो लोग आपको व्यसन और नशे की तरफ डाइवर्ट करते हैं, मतलब आप नशा कर लो, आप व्यसन कर लो, पहले वो अपने जेब से पिलाएंगे, जेब से खर्चा करेंगे, लेकिन बाद में फिर आप एक एडिक्ट हो जाओगे और फिर वो हमें एक अलग ही चौराहे पर छोड़ के छोड़ कर चले जाएंगे। और वो सारगर्भित चीज़ें बताते हैं कि जिससे आप नशे की ओर जाए, जिससे कि आप जुए की ओर जाए और ये नेगेटिविटी की ओर जाए, क्योंकि वो आपको लालच देते हैं और लालच जहाँ दे रहा है समझ जाइएगा कि वो व्यक्ति हमें ठग रहा है और हमें हमारे जीवन में तकलीफ़ में डाल सकता है।
मैं बेशक जानता हूँ कि बहुत बड़े आदमी बनना है आपको, धन का जो अभाव वो भी ख़त्म, लेकिन वो सिर्फ आपकी मेहनत और ईमानदारी से हो पाएगा। इसके अलावा जितने सारे रास्ते हैं वो आपको गर्त में ले जाएंगे और आपके वक्त, समय और जो अभी आधी रोटी हम खा रहे हैं उससे भी वंचित कर ले जाएगा। इसका ये मतलब नहीं कि रिस्क नहीं ले, रिस्क बाकायदा लें, लेकिन चीज़ों को ऑब्जर्व करें, अपना रिसर्च, खुद का रिसर्च करें और बारीकी से चीज़ों को समझें और फिर आगे बढ़ें। चौथे वो लोग जो लोग कर्ज के लिए प्रोत्साहित करते हैं, कर्ज से सावधान रहें दोस्तों, कर्ज जो है वो ठीक नहीं है। ओम नमः।